So hello guys, welcome back to my channel. आज हम इस वीडियो में एक इंपॉर्टेंट सेलिब्रल पॉइजन के बारे में बात करेंगे जो कि है Strychnous nux vomica. तो आइए देखते हैं। सबसे पहले इसके सीड्स के बारे में बात करेंगे तो इसका सीड्स जो है बटन शेप, डिस्क शेप या आरबीसी जैसा दिखता है, जैसा कि आप फोटो में देख सकते हैं। ये काफ़ी बिटर होते हैं टेस्ट में और ओडरलेस भी होते हैं। इसको हम लोग कुचीला सीड्स भी कहते हैं। अब कोई इंटैक्ट सीड ऐसे ही मतलब समूचा खा लेगा तो उससे तो कुछ होगा नहीं, लेकिन अगर क्रश करके खाएगा तो इससे मौत भी हो सकती है। बात करें एक्टिव प्रिंसिपल्स की तो इसमें स्ट्रिक्निन, ब्रूसिन और लोगानिन भी होता है, लेकिन स्ट्रिक्निन सबसे ज़्यादा पोटेंट होता है, यानी सबसे ख़तरनाक होता है। बात करें मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की तो इसके साइट ऑफ एक्शन की बात करें तो ये anterior horn cells of spinal cord को अफेक्ट करता है। क्लिनिकल फीचर्स की बात करें तो पेशेंट में हम लोग को अल्टरनेट सीजर के फेजेस देखने को मिलते हैं, जो कि कन्वर्जन फेज और रिलैक्सेशन फेज। धीरे धीरे पेशेंट में हमें ये देखने मिलेगा कि कन्वर्जन का फेज बढ़ रहा है जबकि रिलैक्सेशन का फेज बढ़ रहा है, और पाँच छः कन्वर्जन के बाद स्टेटस एपिलेप्टिकस हो जाता है, जिसके का और रेस्पिरेटरी फेलियर की वजह से इंसान की मौत हो जाती है। एक और इम्पोर्टेंट क्लिनिकल फीचर हम लोग को देखने को मिलता है जो कि काफ़ी कैरेक्टरिस्टिक है Strychnous nux vomica की, वो है रिसस सार्डोनिकस। इस आप फोटो में देख सकते हैं कि कैसे जो है फेशियल मसल का स्पाज्म हो गया है और कैसे वाइडन टीथ दिख रहा है। ऐसा कह सकते हैं कि बत्तीसी दिख रही है इंसान की। बात करें टोनस की तो टोनस बहुत ही इंपॉर्टेंट है Strychnous nux vomica में। इसमें तीन तरह के टोनस हमें देखने को मिलते हैं, ओपिस्थोटोनस, एम्प्रोस्थोटोनस और प्लूरोस्थोटोनस। बात करें ओपिस्थोटोनस की तो इसमें बैकवर्ड आपकी बेंडिंग हो जाती है, आर्किंग हो जाती है आपकी बॉडी की, यानी हाइपर एक्सटेंशन ऑफ स्पाइन हो जाती है। बात करें एम्प्रोस्थोटोनस की, जैसे ये बैकवर्ड हुआ है उसी तरह फॉरवर्ड हो जाता है और हाइपर फ्लेक्शन हो जाता है, इसके वजह से आपका फॉरवर्ड बेंडिंग होता है। और बात करें प्लूरोस्थोटोनस में तो इसमें लैटरल बेंडिंग होती है, ना फॉरवर्ड ना बैकवर्ड, लैटरल बेंडिंग होती है। तो ये तीन टोनस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसमें भी हम लोग को ओपिस्थोटोनस सबसे कॉमन देखने को मिलता है। बात करें इसकी ट्रीटमेंट की तो सबसे हम लोग का प्राइमरी गोल ये होता है कि सीज़र को रोकें। अब पेशेंट को हम लोग डार्क में रखते हैं, आइसोलेटेड में रखते हैं, क्योंकि कोई ऐसा स्टिमुलस ना हो जो उसको प्रोवोक कर दे, जिसके कारण कन्वल्जन बढ़ जाए। अब कन्वल्जन को रोकने के लिए हम लोग अपनी फार्मा की नॉलेज लगा सकते हैं कि हम लोग कौन-कौन सी दवाई दे सकते हैं जो कि है बेंजोडाइजेपिन, फिनोबार्बिटोन या skeletal muscle relaxant, general anaesthesia भी दे सकते हैं। डिपेंड करता है कि पेशेंट का रिस्पॉन्स कैसा है। हम लोग गैस्ट्रिक लवाज इनिशियल स्टेजेस में नहीं देते हैं, ठीक है। और इंसर्शन ऑफ गैस्ट्रिक ट्यूब जो है प्रोवोक कर देता है कन्वल्जन को, इसीलिए हम लोग नहीं देते हैं। बाकी हम लोग सपोर्टिव मेजर भी दे सकते हैं। तो ये हो गया ट्रीटमेंट Strychnous nux vomica का। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। ये वीडियो देखने के लिए thank you.